दोस्तों, आज के समय में जब भी आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं या फिर किसी वेबसाइट से लॉगिन करते हैं तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर OTP रिसीव होता है। जब तक आप OTP एंटर नहीं करेंगे तब तक आपका ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं होगा। ठीक इसी प्रकार से किसी वेबसाइट से लॉगिन करने के लिए भी OTP एंटर करना ही होता है। जब तक आप OTP एंटर नहीं करेंगे तब तक आप वेबसाइट से लॉगिन नहीं कर पाएंगे। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार Trai 1 नवंबर से OTP के नियमों में बड़ा बदलाव करने जा रहा है। Trai के 1 नवंबर से OTP पर लागू होने वाले नए नियमों पर सभी भारतीय टेलीकॉम कंपनियों ने अपनी चिंता व्यक्त की है। दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, भारत में हर दिन लगभग 1.5 से 1.7 अरब तक कॉमर्शियल मैसेज भेजे जाते हैं। यही वजह है कि एयरटेल और जियो जैसी बड़ी टेलीकॉम कंपनियां भी Trai के नए नियम से चिंतित हैं। टेलीकॉम कंपनियों के अनुसार इससे बैंक ट्रांजैक्शंस और अकाउंट अलर्ट जैसे मैसेज भेजने की उनकी क्षमता पर बड़ा असर पड़ सकता है। वहीं cellular operators association of India ने Trai को पत्र लिखकर मैसेज के सोर्स को ट्रेस करने की क्षमता को लेकर रूल, रूल में छूट देने की मांग की है। इसके अलावा टेलीकॉम कंपनियों का दावा है कि इस नियम से OTP और अन्य महत्वपूर्ण एक्टिविटीज़ वाले एसएमएस भेजने में मुश्किल हो सकती है, क्योंकि टेलीमार्केटर्स और बैंक, ई कॉमर्स कंपनियां और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जैसी प्रिंसिपल एंटिटीज़ ने इसके लिए जरूरी टेक्निकल सॉल्यूशन को लागू नहीं किया है। दोस्तों, सीधे शब्दों में कहें तो Trai ने सभी टेलीकॉम कंपनियों को निर्देश दिया है कि बैंकों, ई कॉमर्स कंपनियों और अन्य वित्तीय संस्थानों द्वारा भेजे गए ट्रांजैक्शनल्स और सर्विस मैसेज को ट्रेस करो। यदि मैसेज भेजने की चेन में कोई गड़बड़ी है तो मैसेज को ब्लॉक करो। वहीं टेलीकॉम कंपनियों का कहना है कि कई प्रमुख संस्थान और टेलीमार्केटर्स अभी तक इन नियमों के पालन के लिए तैयार नहीं हैं, जिसके कारण OTP और अन्य महत्वपूर्ण मैसेज की डिलीवरी बाधित हो सकती है। इसके साथ ही टेलीकॉम कंपनियों ने यह भी स्पष्ट कर दिया है कि उनके सिस्टम 1 नवंबर से लागू होने वाले नए नियम का पालन करने के लिए तैयार हैं, लेकिन कई टेलीमार्केटर्स और प्रमुख संस्थानों को जरूरी तकनीकी अपडेट के लिए 2 महीने का और समय चाहिए। अगर ये मोहलत मिल जाती है तो सभी टेलीमार्केटर्स और संस्थान आवश्यक तकनीकी बदलाव कर लेंगे, जिसके बाद मैसेज की डिलीवरी में कोई बाधा उत्पन्न नहीं होगी। जानकारी के लिए आपको बता दें, Trai OTP की सर्विस को बंद करने नहीं जा रहा है, बल्कि इसे और सुरक्षित करने के लिए नया नियम लागू करने जा रहा है। दोस्तों, Trai के इस नियम के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं।